बिहार अहिंसा की धर्ती है, सांती की धर्ती है बिहार समाजिक सद्भाव और समाजिक सम्रस्ता की धर्ती है और बिहार के लोग बहुत अच्छे हैं अब इस साल में देख रहा हूँ खूली इतनी अच्छी तरह से बीती राम नौमी इतने अच्छी तरह से भीती इद का तिवहार गुजरा सब्वे बरात गुजरी सब कुछ अत्यमत सांती पुरुन धंग से सामाजिक सद्भाव बनाये रखते हुए बहुत अच्छे से तिवहार मनाये गया ये दसहरा आतिहासिक रूप सांती पुरुन धंग से संपन्ध हुआ एक जिले में कुछ लोगों ने सरारती तर्तों ने गड़बड़ी करने की कोशिस की जिसको काबू कर लिया गया और जैसा पहले भी मैं कह चुका हूँ कि जो लोग सामाजिक सद्भाव को बिगाडने के लिए काम करें। किसी जात के किसी मजभ्ड के किसी धर्म के हूँ इसका परणाम तो उनको भोगना पड़ेगा सरकार की नीत और सरकार की नियत बिलकुल असपस्ट है कि सामाजिक सद्भाव, सामाजिक समरस्ता को बिगाड़ने का प्रियत्म करने वाले सभी असमाजिक तत्तों के खिलाब कड़ी से कड़ी कारवाई की जाए वो हो रही है और आगे भी होगी ऐसे लोगों के नाम की परविष्टी गुंडा रेजिस्टर में भी होगी और उसके बाद तो कहने की जरूरत नहीं कही बार कहे चुका हूँ एक बार गुंडा रेजिस्टर में नाम की परविष्टी हो गई तो उसके कितने खामियाजे भूगतने पड़ेंगे आने वाला त्योहार है अभी दिपावली हमारा च्छट मैं तमाम बिहार के लोगों को दिपावली अच्छट की सूख कामनाय देता हूँ खुब प्यार से महबबत के साथ सामाजिक समरस्ता बनाये रखते हुए समाजिक सदभाव बनाये रखते हुए इस दोनों तोहारों को मनायें बीच में चहलुम भी है चहलुम को भी सांती पुरुढंग से बन होने दें बिहार का एक-एक नौजवान और एक-एक आवाम खुद सिपाही बन करके खुद अधिकारी बन करके खुद सांती का प्रहरी बन करके और इन तोहारों को बिल्कुल अच्छे ढंक से संपन्न कराये मेरी मंगल कामनाये मैं गुपतेशवर पांडे डीजी पी बिहार आप सबों को प्रणाम करता हूं और अपील करता हूं कि बिहार किसी भी इस्थिती में, किसी भी हालत में बिहार का नाम बदनाम नहों